जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च माह के चौथे सप्ताह के कुंभ राशि फल के बारे में, यानी 22 मार्च से 28 मार्च तक का समय कैसा रहने वाला है और ये आठ दिन, ये सात दिन आपके लिए किस तरह के परिवर्तन आपके जीवन में लेकर आने वाले हैं, क्योंकि ये सप्ताह बेहद खास है। इस सप्ताह में इन सात दिनों तक होलाष्टक रहने वाला है, जो कि होली के आठ दिन पहले से शुरू होता है। अब होलाष्टक में ये सप्ताह रहेगा तो इन दिनों में क्या योग बनेंगे, क्या ग्रह नक्षत्रों का परिवर्तन होगा और आपके लिए किस तरह के योग लाभदायक होने वाले हैं, सब कुछ जानेंगे विस्तार से। बस आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। दोस्तों, फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से लेकर पूर्णिमा तिथि तक होलाष्टक मनाया जाता है। इस ये आठ दिन का होता है, इसलिए इसको होलाष्टक कहा जाता है। अब ये जो आठ दिन है ये बड़े महत्वपूर्ण दिन है। हालांकि इन दिनों में कोई भी मांगलिक कार्य करना निषेध होता है, लेकिन यहाँ अगर हम चंद्रमा की स्थिति देखें तो चंद्रमा मिथुन राशि से गुजर करते हुए कन्या राशि तक जाएंगे। आपका पांचवा, छठा, सातवां और आठवां, ये चार भाव सक्रिय रहेंगे और इन चार भावों के अनुसार आपकी दिनचर्या बदलेगी। जो जो जिस जिस तरह के योग आपके लिए बनेंगे उन योगों का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा। तो अमृत सिद्धि योग भी होगा, सर्वार्थ सिद्धि योग भी होगा, कई तरह के योग आपके लिए रहेंगे। पूर्णिमा तिथि रहेगी 28 मार्च को। पूर्णिमा तिथि 28 मार्च से 29 मार्च तक है। तो होलाष्टक में ये सप्ताह रहेगा। अब ये जो होलाष्टक होता है ये कुछ उपाय करने के लिए भी अच्छा होता है, तो आपकी राशिफल के बारे में भी जानेंगे और ये भी जानेंगे कि आप इस होलाष्टक में किस तरह इसका लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले राशिफल के बारे में बात करते हैं कि आपकी राशि क्या कहती है इन आठ दिनों के लिए। तो इस दौरान जो सप्ताह रहेगा ये ये आपके पारिवारिक जीवन में संतुलन लेकर आएगा और जब आपके पारिवारिक जीवन में संतुलन रहेगा तभी आप अपने सभी कार्यों को सही समय से पूरा कर पाएंगे। घर में किसी सदस्य की तबीयत खराब हो सकती है, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है, तो उनकी सेहत का ध्यान रखें। कोई बड़ा बुजुर्ग हो सकता है तो उनके आपको ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी, वरना उनकी वजह से थोड़ी मानसिक तनाव हो सकता है। इस दौरान आप आर्थिक रूप से काफ़ी सशक्त रहेंगे और इसका कारण ये होगा कि आपने धन की अहमियत को समझा है कि धन किस तरह से, कितनी मुश्किलों से या कितनी मेहनत से कमाया जाता है, तो उसकी अहमियत को भी आप समझेंगे। तो इस वजह से आप अपने खर्चों पर भी नियंत्रण रखेंगे। आपके कार्यक्षेत्र में उन्नति के योग हैं इस सप्ताह में। कार्यक्षेत्र में उन्नति भी होगी और अपने प्रोजेक्ट्स को आप समय से पूरा भी कर पाएंगे। आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी।
जब चंद्रमा मध्य में आपके छठे भाव में होंगे तब आपको छोटी मोटी समस्याएं आ सकती हैं, जैसे कामकाज में देरी हो जाना, सही समय पर आपका काम ना हो पाना, तो वहाँ थोड़ी सी परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। लेकिन यहाँ भी अगर आप अपने फोकस अपने काम पर रखेंगे तो उन चीज़ों से भी आप बराबर लड़ सकते हैं, उन चीज़ों को भी आप पूरा कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि आपका जो काम है वो समय पर करना है आपको। कंपनी में कोई नया प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है जिसको पूरा करने के लिए आपको काफ़ी व्यस्त भरा दिनचर्या से गुजरना होगा, यानी ज़्यादा समय आपको अपने काम पर देना होगा, तो उसके लिए भी आप पूरी तरह से तैयार रहें। अब यहाँ चंद्रमा की स्थिति जो है वो कई आपके चार चार भावों में चलेगी, जो आपके इस सप्ताह को कई तरह से परिवर्तित करेगी। एक तो आपके जो प्रयास होंगे इस सप्ताह में वो काफ़ी संतोष देने वाले होंगे। जो आपका परिश्रम होगा, मेहनत होगी, वो आपको संतोष देगी कि आपने जो काम किया है उसका लाभ आपको हंड्रेड परसेंट मिलना है। जो भी आप नई योजनाएं बनाएंगे उन वो उन सभी को आप सार्थक भी कर पाएंगे। इस दौरान एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, जो आपके अपरिचित लोग हैं जो अचानक से मिलते हैं और कुछ आपको ऐसी योजनाएं बनाते हैं, उनकी किसी भी बात पर आपको विश्वास नहीं करना है, क्योंकि वो आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है। अब इस दौरान आप हर तरह की चीज़ों का विचार करेंगे, क्या आपके लिए अच्छा है, क्या आपके लिए बुरा है। और जब इंसान ऐसी चीज़ों पर विचार करता है तो वो सही दिशा में आगे बढ़ता है। जब अपने अंदर झांक कर देखता है, आत्मनिरीक्षण करता है, तो उसे बहुत कुछ जानने को मिलता है और वो आपके लिए आगे बढ़ने का मौका देने वाला होता है। इस दौरान नौकरी करने वाले लोगों के लिए स्थानांतरण का योग भी बना हुआ है। हो सकता है आपका स्थानांतरण हो जाए, आपको किसी दूसरे ऑफिस में भेज दिया जाए, दूसरी जगह पर भेज दिया जाए, तो ये स्थानांतरण जो होगा उसको आपको एक्सेप्ट करना होगा और अपने काम पर आपको ध्यान देना है। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए शुरुआती समय अच्छा है और अंतिम समय बहुत अच्छा है। मध्य में थोड़ी परेशानियां देखने को मिल सकती हैं, उतार चढ़ाव की स्थितियां आ सकती हैं, तो वहाँ थोड़ा धैर्य बनाकर आपको रखना होगा। हालांकि स्थितियां इतनी बुरी भी नहीं होंगी, लेकिन फिर भी थोड़ा सा धैर्य रखें, अपनी कामकाज की तरफ से थोड़ी सावधानी रखें। कारोबार में उपलब्धि बनाए रखने के लिए निरंतर प्रयास बहुत ज़रूरी होगा। जो डेली इनकम वाले लोग हैं, जो डेली इनकम करते हैं, दुकानदारी करते हैं या इन चीज़ों से जुड़े हुए हैं, उनको अपनी दुकानदारी में इस वक्त बड़ा अच्छा लगने वाला है। एक तो पैसे की आवक बढ़ेगी, कामकाज में मन भी लगेगा, आपके जो ग्राहक हैं, जो कस्टमर्स हैं, आप उनको भी इस दौरान अपने काम से खुश कर पाएंगे ताकि वो लौटकर आपके ही पास आएं।
अब आर्थिक रूप से ये पूरा सप्ताहिक ओवरऑल हम कहें तो अच्छा रहेगा। जो जातक रचनात्मक कार्यों से जुड़े हुए हैं उनको विशेष रूप से सफलता प्राप्त होंगी। उनको कोई आ, वो कोई गिफ्ट, कोई उपहार, कोई सम्मान उनको दिया जा सकता है जो रचनात्मक कार्यों से जुड़े हैं। तो आपके प्रयासों में निरंतरता रहेगी, वृद्धि रहेगी और आप जीवन की सफलता की तरफ बढ़ते जाएंगे। विद्यार्थियों की बात की जाए तो विद्यार्थियों के लिए भी ये सप्ताह अच्छा रहने वाला है। आप काफ़ी इंजॉय भी करेंगे और अपनी पढ़ाई की तरफ भी ज़्यादा सक्रिय रहेंगे। और जिन बच्चों के अभी एग्ज़ाम चल रहे हैं वो काफ़ी अपनी पढ़ाई की तरफ फोकस्ड रहेंगे और ज़रूरी भी है कि आप इसी तरह से फोकस्ड रहें और अपनी हर अपनी हर सब्जेक्ट को बारीकी से आप समझें। बस आप गलत लोगों से, गलत संगति से दूर रहें तो अच्छा रहेगा। पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, तो प्रेम जीवन ठीक ठाक रहेगा। मध्य में तर्क वितर्क हो सकता है कुछ बातों को लेकर। बाकी शुरुआत और अंत सप्ताह का अच्छा है, लेकिन बेवजह के तर्कों को दूर रखें तो ज़्यादा अच्छा है। इससे दिन ही बेकार होता है, समय की बर्बादी होती है, बेकार के ख्याल मन में आते हैं, तो इन चीज़ों को दूर करें। बाकी वैवाहिक जीवन आपका ठीक ठाक रहेगा। जीवन साथी का अच्छा व्यवहार होगा जो आपके मन की कई दुविधाओं को दूर कर सकता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो अच्छी रहेंगी। अब दाम्पत्य जीवन में मधुरता भी रहेगी और कुछ नए लोगों से मिलना जुलना भी होगा जहां अच्छे संबंध बनेंगे। हेल्थ की बात करें तो परिवार के किसी सदस्य की हेल्थ खराब हो सकती है, लेकिन आपकी सेहत अच्छी रहेगी। आप इस दौरान अपनी पौष्टिकता पर ध्यान भी दे रहे हैं और अपने स्वास्थ्य पर भी, अपने व्यायाम करने की चीज़ों पर भी, तो आपके लिए ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। इस दौरान आपके जो लकी कलर होगा वो होगा हरा और काला। और जो लकी दिन आपके लिए रहेंगे वो रहेंगे बुधवार का दिन, शनिवार का दिन और रविवार का दिन। इन दिनों में कोई अच्छे काम आपके बन सकते हैं। दोस्तों, ये होलाष्टक के दिन हैं और होलाष्टक के दिनों में देखिए कुछ ऐसे काम किए जाते हैं जो आपके लिए उपलब्धि देने वाले होते हैं। जैसे एक तो इस दौरान पूजा पाठ करने से, भगवान का स्मरण करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है और कुछ विशेष प्रकार के उपाय भी किए जाते हैं। जैसे आप हनुमान चालीसा का पाठ कर सकते हैं आठ दिनों में, और या फिर आप जो सुंदरकांड का पाठ होता है वो कर सकते हैं इन आठ दिनों तक। भगवान नरसिंह हनुमान जी की पूजा का विशेष महत्व होता है और अगर आप ये आठ दिनों तक लगातार करते हैं तो निश्चित रूप से बहुत ही उत्तम रिजल्ट आपको मिलते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें।